गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे class 12 के बच्चों। तो आपके लिए आ गया चौथा पोएम जिसका नाम है A roadside stand. इसका central idea भी बहुत इंपॉर्टेंट है, A roadside stand. चलिए बहुत ही बढ़िया पोएम है, ये बहुत अच्छा पोएम है। इस पोएम का central idea देखेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। पहले हम इस central idea की मीनिंग देख लें ताकि आपको समझने में कहीं कोई दिक्कत ना आई हो, ठीक है। बिल्कुल आसानी से आपको समझ में आ जाएगा और याद भी हो जाएगा। जैसे कि कि मिजरेबल मतलब होता है दयनीय, मतलब बहुत दुखद स्थिति होती है। कंडीशन मतलब दशा या स्थिति। विलेजर्स मतलब होता है ग्रामीण, मतलब जो गांव के लोग होते हैं। फार्मिंग मतलब खेती करना। प्रोडक्ट मतलब उत्पाद, यानी जो, जो वह खेती करके उत्पादन करते हैं वही प्रोडक्ट हो गया। स्टॉल मतलब होता है छोटी दुकान, ठीक है। आगे बढ़ें, अन्य भी कुछ मीनिंग है, जैसे करा कि एक्सपेक्ट मतलब होता है उम्मीद करना। ट्रेवलर, ट्रेवलर मतलब होता है कि यात्री। इग्नोर मीन्स नज़रअंदाज करना। सिटी फ्लॉक मतलब शहरी लोग। इंटरेस्ट मतलब होता है दिलचस्पी लेना यानी रुचि लेना। इंसल्ट मतलब होता है कि अपमान। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। एक्सट्रीमली मतलब बेहद यानी अत्यधिक। डिसअपॉइंटेड मतलब निराश। ब्यूरोक्रेट्स मतलब होता है कि नौकरशाह। पॉलिटिशियंस मतलब राजनेता। पैसेंजर मतलब होता है कि राहगीर यानी जो पैदल चलने वाले लोग हैं। एब्सोल्युटली मतलब होता है कि बिल्कुल। इम्पॉसिबल मतलब असंभव। चलिए अब हम इसके central idea को देखते हैं। देखिए, क्या the roadside stand is a poem by Robert Frost based on today's miserable condition of the poor villagers who do farming and sell their products sitting at the road side. क्या जो कविता है a road the roadside stand, ठीक है, इज ए पोएम एक कविता है बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट, किसके द्वारा? रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट आप नाइन्थ में भी है, टेंथ में भी, हर क्लास में है। बेस्ड मतलब आधारित है, ऑन टुडेज मतलब आज के, मिजरेबल कंडीशन मतलब इस दयनीय स्थिति के ऊपर आधारित है। ऑफ द पुअर यानी गरीब, विलेज यानी गरीब ग्रामीणों के, गरीब ग्रामीणों के इस दयनीय दशा या स्थिति के बेस पे ये कविता लिखी गई है। हु डू फार्मिंग जो खेती करते हैं, एंड सेल देयर प्रोडक्ट्स अपने उत्पादन को बेचते हैं, sitting at the road side सड़क के किनारे बैठ करके जो अपने प्रोडक्ट्स यानी उप-, अपने उत्पादन को बेचते हैं। तो आज उनके इस, आज के इस दयनीय स्थिति के बारे में ये कविता लिखी गई है। क्लियर, चलिए। दे मेक स्मॉल स्टॉल मतलब ये जो है छोटी छोटी दुकानें लगाते हैं। Sit there for whole day पूरा दिन वहाँ बैठे रहते हैं। And expect some buys, some buying by the passing travellers और उम्मीद करते हैं कि कुछ खरीदारी करेंगे बाय द पासिंग ट्रेवलर मतलब जो वहाँ से यात्री गुजरते हैं उन गुजरते हुए यात्रियों से उम्मीद करते हैं कि वह कुछ खरीदारी करेंगे। But most of देम, लेकिन उनमें से अधिक जो है इग्नोर देम, उन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं, वह खरीदते नहीं है, क्योंकि बड़े-बड़े लोग जो है उस छोटी-छोटी दुकान पर जाना पसंद नहीं करते हैं। एंड डू नॉट स्टॉप, और वो रुकते नहीं हैं, चले जाते हैं। Wild berries and many other fresh, मतलब जो जंगली जामुन है और अन्य जो है ताज़े ताज़े थिंग वस्तुएँ चीज़ें आर सोल्ड बिका बेची जाती हैं। मतलब जैसे कुछ सब्जियां हो गई, किसान हैं तो कुछ फल हो गए, कुछ सब्जी, सब वह बेचते हैं। But the city flocks flock does not show any interest in those but make their fun and insult them. लेकिन जो सिटी फ्लॉक है, मतलब जो शहरी लोग हैं, does not show any interest, कोई भी रुचि या कोई भी दिलचस्पी नहीं दिखाते हैं इन दोज, मतलब उन सारी चीज़ों में, बट मेक देयर फन, लेकिन बल्कि वह उनका मजाक उड़ाते हैं, एंड इंसल्ट देम, उनका अपमान करते हैं। मतलब उन जो रोड साइड में गरीब किसान वगैरह जो बेचते हैं, तो जो शहरी लोग होते हैं वह उनके उन सामानों में कोई भी रुचि नहीं दिखाते हैं, बल्कि उनका मजाक उड़ाते हैं और उनका अपमान करते हैं। The poet is extremely disappointed, कवि जो है अत्यधिक या बेहद निराश होते हैं, एंड डिमांड और मांग करते हैं फॉर देयर बेटरमेंट, मतलब उनकी बेहतरी के लिए, किसानों की बेहतरी के लिए वह मांग करते हैं। But most of the bureaucrats, लेकिन अधिक जो होते हैं, जो, जो क्या कहते हैं, नौकरशाह हैं, एंड पॉलिटिशियंस, जो नौकरशाह और जो राजनेता हैं, डू द फॉल्स प्रॉमिस, झूठे वादे करते हैं, and use their gentle poors, और उनकी जो मासूम गरीबी है उसका प्रयोग करते हैं, फॉर देयर ओन बेनिफिट, अपने लाभ के लिए, एंड पर्पज, अपने उद्देश्यों के लिए। मतलब जो नौकरशाह हैं, जो राजनेता लोग हैं, ये क्या करते हैं, उनके गरीबी की, उनके मासूम गरीबी की के लिए झूठे वादे करते हैं, ठीक है, और उनकी जो है अपने फ़ायदे के लिए, अपने प-, उद्देश्य के लिए उनका उपयोग करते हैं, ठीक है। मतलब उनसे झूठे वादे करते हैं चुनाव के वगैरह में और फिर उनका उपयोग करते हैं। Hardly any passer stop there, मुश्किल से ही शायद ही कोई यात्री वहाँ राहगीर जो है रुकते हैं। बट ओनली, बस केवल इसलिए to inquire about the way route, यानी शहर उस रास्ते के बारे में पूछताछ करने के लिए। मतलब शायद ही कोई राहगीर वहाँ रुकता है और वो नहीं कि कुछ सामान खरीदने के लिए, बल्कि पूछताछ करने के लिए कि ये रास्ता कहाँ जाता है या रास्ते कहाँ जाएंगे, और द फ्यूल, या कि ईंधन मिलेगा या तेल मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस चीज़ की पूछताछ करने के लिए वह यहाँ रुकते हैं, न कि कुछ खरीदने के लिए। द पोएट इज सैड, कवि जो है दुखी होते हैं, एंड इमेजिन्स, और कल्पना करते हैं, टू स्टॉप देयर पेन, उनके दर्द को रोकने के लिए, उनके दर्द को कम करने के लिए रोकने की कल्पना करते हैं। इन वन स्ट्राइक, मतलब एक झटके में ही, एक झटके में ही वह उनके दर्द को रोकने की कल्पना करते हैं। बट सून ही रिटर्न, लेकिन जल्दी ही वह वापस आ जाते हैं, टू हिज माइंड, अपने दिमाग को वापस लाते हैं, एंड अंडरस्टैंड्स, और समझते हैं, द रियलिटी, मतलब वास्तविकता, that it is absolutely impossible, कि यह बिल्कुल ही असंभव है, कि उनके इस दर्द को कम कर पाना बिल्कुल ही असंभव है।
Even he can not get relief, प्रायः उन्हें रिलीफ नहीं मिलता है, मतलब जो राहत है फ्रॉम हिज ओन पेन, मतलब उनको खुद अपने ही दर्द से उन्हें रिलीफ यानी राहत जो है नहीं मिलता है। तो ये पोएम बहुत ही सुंदर पोएम है। इस पोएम का Central Idea आप याद रखेंगे, ये आपके बोर्ड में आएगा ही आएगा। वैसे बता दें आपके बोर्ड में कुल पाँच पोएम है, पाँच में से तीन आपके बोर्ड में आता है, तीन में से एक ही लिखना रहता है, तो आप बहुत आसानी से तीन पोएम याद कर लेंगे, तो बहुत आसानी से आप इस लिख सकते हैं। आप बने रहिए हमारे साथ में। Thanks, thanks for watching.